पचास फेट बाई 23 फेट सारहे एक ग्यारो सो स्क्वाइर फेट में बनता हुआ घर आपको हम दिखाएंगे जिसमें प्लास्टर तक का काम हुआ है और टोटल कितना खर्च लगने बाला है सब कुछ बताएंगे चलिए अराम से देख लिजी ये घर को बनाने में कितना खर् पचास फेट ये लंबाई है 30 फेट चौलाई है टोटल सारहे एक ग्यारो सो स्क्वाइर फेट बनता है इस घर को सिर्फ इटा से काम किया गिया है ब्रिक से ठीक है इटे की चिनाई किया गिया है और इसमें कुछ नहीं है छट को धाल दिया गिया है बस यही काम है इतना का करने का कितना खर्च पड़ा है इसको देख लीजिए अंदर में बता दे रहे हैं अभी तक का टोटल खर्च बता दे रहे हैं जैसे साइड में सीलन रोकने के लिए प्लास्टर कर दिया गिया है ठीक है प्लास्टर के साथ साथ उहां पे सिमेंट का पेच भी लगा दिया गिय के लिए यह काम किया गया है बांकि आगी जायेगा तो 10 इंच का ये दिवाल आपको मिल जाएगा उसी के साथ में ये ब्रिक का एक पिलर मिल जाएगा इतना 20 इंच बला पीलर मिल जाएगा और यह रहा फ्रांट का भीव इसे हिसाब से सामने इंट्री मारिएगा तो एक यहां पर मिल जाएगा सीधी जो अभी स्लैब का कास्ट हुआ है बेस स्लैब डेक स्लैब जो बोल सकते हैं फिर बेस स्लैब बना है इसके उपर पैरी चड़ेगा आगे देखेगा तो यह बीम एक लगाया गया है दस इंच का यह बिल्कुल उपर में ही बीम है इसके नीचे कुछ नहीं है बीम बस बस यह बीम लगाया गया है दो इंटा ब्रिक वर्क कर दिया गया है दस इंच का उसके बाद फिर इसको बीम लगा दिया गया है तो यह सिधा बोलू तो लोड बीरिंग एस्टक्चर है क्या है लोड बीरिंग एस्टक्चर हाला कि अभी प्लास्टर का काम चल रहा है और यह रहा एक रूम आईएगा तो में साथी साथ इधर कीचन रहा ठीक है यह सी इस हिसाब से उठाया गया है बोले ना स्लैब यही बना हुआ स्लैब और इधर एक रहा रूम एक यह मास्टर रूम रहा बेटरूम साथ ही साथ इसके अंदर और एक कीचन कीचन बोले से ट्वाइलेट रहा क्योंकि मास्टर बेटरूम मतलब कि ट्वाइलेट और उपर ओटी एस रहा ओपन टूए स्काई जहां पर अगर माली जे की यह जो ओटी एस लगार है है खिर की निकालने का जगह नहीं है तो इसको लगाई है यहां पर इस डवर किया जाहिए यह समझे चैने कर आगे हम बता रहे हैं और क्या क्या सब हुआ है यह प्लाश्टर तक का काम हुआ है सीठी को इस ढंग से उठाया गया है जो कि ji इसका मैं थिकनेस की बात करो तो सरे चार इंच है क्या penny सरे 4 इंच है ना इसमS सारय तीन में कि सारय 3 इंच हों इसंग में तो यह पाइंच बहुत 19 तो यह आपको सिर्ट इन से लेकर और पांच के अंदर में रखिये पांच ज़्यादा बरहना नीच चायगे इसके बाद यहां पर जो step दे रहे हैं यह step आपको मेरे ख्याल से इंटा का ना देके सिधा concrete बनाइए तो ज्यादा मजबूत होगा उसमें लोड कम होता है इंटा का लोड ज्यादा हो जाता है क्या अंकल जी सही बोले ना हां तो इस बला से थोड़ा सा लगता है लोगों की स सस्ता परता है लेकिन सस्ता आपको बताओं तो concrete बला ही होता है और मजबूत भी वही होता है ज्यादा तो आप उसका काम करवा लिजिएगा और यह चीजे इस हिसाब से अभी तक काम किया गया है प्लंबर का pipeline plumbing कर दिया गया है पूरा यहां पे और बिजली का भी pipeline डाल दि का है खर्च ठीक है तो यह रहा यहां का जानकारी बाकी जानकारी के लिए आप हमसे contact कर सकते हैं अगर इसका नक्सा चाहिए आप हमसे पूछिए हम आपको दे देंगे वाट्सप पर ठीक है